अगर खाने की बात करें तो भारतिये वियंजन के स्वाद का मुकाबला शायद ही कोई कर सकता है तरह तरह के मसाले जो ना सिर्फ खाने का स्वाद बढ़ाते हैं बलकि स्वास्ते के लिए भी लाबकारी होते हैं उनी मसालों में से एक है जायफल लगभग हर वसोई घर में पाया जाने वाला यह मसाला ना सिर्फ खाने के स्वाद को दोगुना करता है बलकि यह बहुत सारे और सदिये गुनों से भी भरपूर होता है हल्दी लाइफ के इस वीडियो में हम जायफल के स्वास्ते लाब के बारे में जानकारी देंगे जायफल के लाब वो जायफल के नुक्सान जानने से पहले यह पता करते हैं कि आखिर जायफल क्या है जायफल एक सदावाहर विक्ष है जो इंडोनेशिया के मुलुक्वास द्वईक का दे सज़ है इसमें दो मसाले प्राप्त होते हैं जायफल और जावित्री यह चीन, ताइवान, मलिक्या, ग्रेनाडा, केरल, स्री लंका और दच्छिन अमेरिका में खूब पैता होता है मिरिष्ट का नामक व्रिक्ष से जायफल तथा जावित्री प्राप्त होती है इसके फूल छोटे गुच्छेदार होते हैं मिरिष्ट का व्रिक्ष के बीच को जायफल कहते हैं यह व्रिक्ष का फल छोटी नासपाती के रूप का एक से डेड़ इंच तक लंबा फल के लाल या पीले रंका होता है परिपक्ष होने पर फल दो खंडों में विफाजित हो जाता है जायफल अंदर पाये जाने वाला बीच है जबकि जावित्री लाल रिशे युक्त पदार्थ है जो बीच को उपर से ढखकर रखता है इन दोनों का स्वाद लगबग समान है लेकिन जायफल या वित्री की तुल्ला में गरम तासीर का और स्वाद में ज़्यादा दीखा होता है जैसा कि आपको पता है जायफल एक मसाला है लेकिन जायफल के फायदे मसाले से बढ़कर आवश्यक तेलों से समंदित विटामिन, खनीजपदार और जैविक योगिकों के कारण आपकी बहुत से स्वास्ते समस्याओं को दूर करने में मदद करता है जायफल में अपस्तित फायदे मन घटकों में फाइवर, मैगनीज, थाइमी, विटामिन B6, फॉलेड, मैगनीज और कॉपर आदी होते हैं जो आपके संपूर्ण स्वास्ते और कई परकार की बिमारियों को दूर करने में मदद करते हैं तो आईए याने जायफल के फायदे किन स्वास्ते समस्या को दूर करने में हमारी मदद करते हैं आजकल कई लोगों को अनिद्रा यानि रात को नींद ना आने की समस्या होती हैं पूरे दिन काम, घर और अन्य कई खीजों के कारण तनाब की परिशानी होने लगती है और उसका नतीजा अनिद्रा होता है ऐसे में जायफल का सेवन काफी लागकारी हो सकता है इसके असर से अनिद्रा की समस्या दूर हो सकती है सोने से पहले एक किलास गरम दूद में चुटकी भर जायफल मिला कर पीने से बहतर नींद आती है खाने में जायका लाने के साथ साथ जायफल में ऐसे पोशक तत्वी होते हैं जो स्किन से जुड़ी हर परिशानी को दूर करने में कारगार साबित होते हैं इसमें मौजूद एंटी इंफ्लेमेटरी गुल मुहासो को रोपने में काफी मदद करते हैं जायफल का इस्तमाल करने से जाईया, दाग धबे, काले घेडे जैसी परिशानिया भी खतम हो जाती हैं सिर्फ यही नहीं, अगर लंबे समय से कोई चोटका रिशान आपके चेहरे की सुन्दर्था को कम कर रहा है तो जायफल का इस्तमाल करके आप अपनी परिशानी को कम कर सकते हैं खाने में अगर आप जायफल का इस्तमाल करते हैं तो यह खाने के स्वाद और सुगंद को बढ़ाने के साथ ही आपके पाचन तंतर का भी खयाल रखता है इसका सेवर करने से भूख बढ़ती है और पेट से सम्मन्दित रोग जैसे कब्च, गैस, बदहजमी, पेट में मरोड पढ़ना वो डायरिया से भी राहत मिलती है एंटी इंफ्लेमेटरी और औस अधिये गुल दर्द से राहत दिला सकते हैं स्रिफ जैफल ही नहीं बलकि जैफल का तेल भी आप मास फेशियों या जोडों के दर्द के लिए उप्योप कर सकती है यहां तक कि गठिये की समस्या को भी यह कम कर सकता है बढ़ती उमर के साथ हटिया कमजोर होने लगती है अगर जैफल का सेवन या उसका तेल लगाया जाए तो गठिया के सूजनवा दर्द से राहत मिल सकती है जैफल में एंटी इंफ्लेमेटरी गुन होते हैं जो गठिया में राहत दिलाता है आप अपने बच्चों के दिमाग को तेज और स्वस्ते रखने के लिए भी जैफल का उपयोग कर सकते हैं प्राचीन समय में रोमन और यूनानी सभ्यताओं ने मस्तिक्स ट्वानिक के रूप में जैफल का उपयोग किया यह मस्तिक्स की नसों को उत्तेजित करके आपके याद रखने की शमता में सुधार करता है जैफल में मैजट्र कीन नामक योगिक होता है जो एक आग्रता और ध्यान के इंदिद करने की शमता को बढ़ता है इसके अलावा यह उन अल्जाइम को रोपता है जो अल्जाइमर जैसे मानसिक रोप को पढ़ने का कारण होते है कितना भी सिर्दर्द क्यों न हो रहा हो जाइफल के इस्तमाल से यह दर्द मिंडो में दूर भाग जाएगा सिर में दर्द होने पर जैसल को पानी या फिर कच्चे दूद में गिसकर माते पे लेप की तरह लगाने से बहुत आराम मिलता है दोस्तों जैसल में ऐसे कई एंटी ओक्सिडेंट होते हैं जो आखों से सम्मंदित रोगों से हमारी रच्छा करते हैं साथी इसके इस्तमाल से आखों की रोष्णी भी बढ़ती है लेकिन इस बात पर जरूर ध्यान रखें कि जाइफल आखों के अंदर न चला जाए ज़दी आप इसका लेप लगा रहे हैं तो सिर्फ आखों की बाहरी तवच्चा पर ही लगाए अगर दांट में कीडा लगा हो और दर्द भी ऐसेहनी हो जाए तो जाइफल के तेल को थोड़ी रूई में लेके कीडे लगे दांटों के नीचे दो से तीन घंटे तक रख दे इससे आपका दर्द तो कम होगा ही साथी कीडा भी मर जाएगा अगर आप फटी एडियों से परेशान हैं तो जाइफल को पीश कर एडियों की फटी हुई दरारों में भर दे कुछी दिन में आपको इसका असर अपनी एडियों पर दिखने लगेगा गैस या फिर कबजी की सिकायत रहती है तो जाइफल और निल्मू के रस का पेश्ट बना ले सुबा और शाम खाने के बाद इस पेश्ट को दो चम्मच सेबन करें देखिए कैसे ये तकली सुदूर हो जाती है अगर चोट लगने पे कोई गहरा घाओ हो गया है जिसे भरने में समय लग रहा है तो जाइफल के तेल को भाव पे मरहम की तरह लगाए घाओ जल्दी भरने लगेगा मूँ के चाले को ठीक करने के लिए ताजे जाइफल के रस को पानी में मिला कर पुला करें इससे मूँ के चाले ठीक हो जाते हैं देशीगी में जाइफल को भून कर सुखा ले इसके बाद इसे पीस कर आटे में मिक्स करने के बाद दोबारा देशीगी में सेखे इसके बाद इसमें शक्कर मिला के रोजाना एक चमच खाली पेट खाए निमित रूप से इसका सेवर आपको बवासीर से छुटकारा दिलाएगा जाइफल, सूंट और जावित्री को एक साथ पीश कर किसी कपड़े में बांग कर सुंगने से जुखाम में आराम मिलता है जाइफल को पीश कर इसमें सहद मिक्स करें इसे पानी के साथ चाटने से सर्दी, जुखाम और खासी की समस्या दूर हो जाती है पेट की गैस और असीडिटी की समस्या को दूर करने के लिए जाइफल, सूंट और जीरे को पीश के चून बना ले भोजन के बाद पानी के साथ इसका सेवन करने से गैस और असीडिटी की परिशानी दूर हो जाएगी धब्बे, मुहासे और जुरियों से चुटकार पाने के लिए रोजाना चुटकी भर जाइफल का सेवन करें इसमें मौजूद एंटी सेप्टिक और एंटी इंफ्लेमेटरी इसकिन को साफ रखते हैं इसके अलावा जाइफल के पाउडर को दूद में मिला कर लगाने से इसकिन समस्याएं दूर होती हैं जाइफल में पाए जाने वाले गुण आपकी तुचा के रंगत को निखारने और पिगमेंटीशन के सासार गैरे दाजब्वे को दूर करने में साहेथा करते हैं ये सूरज की तेज के नव से तुचा को होने वाले नुट्सान को भी ठीक करते हैं किसी भी चीज की अधी बुरी होती है, इसलिए हर चीज के इस्तमाल एक सीमा तक ही करना चाहिए। ठीक ऐसे ही जाइफल के साथ भी है। अगर आप जाइफल का ज्यादा मात्रा में सेवन कर रहे हैं, तो ये आपके सरीर पे विप्रित प्रभाब भी डाल सकते हैं। और आपको पुल्टी, कमजोरी, चक्कराना, जी मिचलाना जैसी समस्या का सामना करना पड़ सकता है। एक्सपर्ट बताते हैं कि अधिक मात्रा में जाइफल का उप्योग करने से, सरीर पर ठीक उसी तरह का परभाब होता है, जैसे किसी मसीले पदात का सेवन करने से होता है। खास तोर पर, जो लोग गरम परदेश में राते हैं, उन्हें जाइफल का ज्यादा इस्तमान नहीं करना चाहिए। गराबती और इस्तन पान कराने वाली महिलाओं को जाइफल का अधिक मात्रा में सेवन नहीं करना चाहिए। गर्वती मिहलाओ के लिए यह गर्पात यह जरम दोस्त का कारण बन सकता है तो दोस्तों यह थी हमारी आज की वीडियो मैं आशा करती हूँ आपको यह वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है तो प्लीज चैनल को लाइक, शेर एंड सस्क्राइब करें साथी बेल आइकन को प्रेस करना ना भूले ताकि मेरी आने वाली वीडियो की अपडेट सबसे पहले आप तक पहुंस सकें धन्यवाद